तो हेलो गाइस, कैसे आप सभी लोग, स्वागत है एक और न्यू गेम प्ले में। और आज हम लोग दोबारा से खेलने जा रहे हैं Last day rules Survival का ग्लोबल रैंक सर्वर पंद्रह दिन वाला। अब मुझे पता है कि काफ़ी भाई लोग ये बोलेंगे कि भाई मुझे नहीं लिया इस सर्वर में, मुझे नहीं लिया। तो देखो मैं बता दूं आप सभी को, मैंने सभी को ये बोल रखा है कि डिस्कॉर्ड पे मुझे बोला करो, ठीक है। प्राइवेट चैट में अगर आप बोलोगे और या फिर जर्नल चैट पे आप लोग बोलोगे मेरे डिस्कॉर्ड पे, तो मैं देख लेता हूँ। तो उन ही सभी बंदों में से जिन्होंने मुझे मैसेज कर रखा था, मैंने दस बंदे लिए हैं इस सर्वर के लिए। अब उनको मौका मिल गया। अब उनमें से अगर कोई सही नहीं खेलेगा, ऑन नहीं आएगा, तो फिर एक और हम डिस्कॉर्ड से उठाकर लेकर आएंगे नए बंदे को। ओके, तो इस तरह से और भी लोगों को मौका मिलेगा। इस सर्वर में लगभग पंद्रह बीस बंदे ट्राई हो जाएंगे। फिर अंत में जो बंदे सही सही खेलेंगे ना, वो रह जाएंगे लीजन में, बाकी सब हट जाएंगे। उनका ये चेकअप हो जाएगा कि भाई ये अच्छा नहीं खेलता है। ओके, अब इसके बाद में अगर कोई बंदा बच गया कि भाई मुझे नहीं लिया, मैं बढ़िया भी खेलता हूँ, तो उसके लिए अगले सर्वर में हम लोग आपको ले लेंगे। ओके, सारी प्रॉब्लम सोल्व है, समझ गए आप लोग। तो इसीलिए डिस्कॉर्ड पे मैसेज किया कीजिए। एक बात मैं और बता देता हूँ गाइस, हम लोग ग्लोबल रैंक सर्वर में आए हैं। अभी सबसे पहले मैं ही उतर के आया हूँ सर्वर में। इस टाइम पे कोई भी बंदा अभी तक मेरी टीम में नहीं है, क्योंकि पहले मैं बेस बनाऊंगा, उसके बाद एक एक बंदे को लूंगा और उनको स्लीपिंग बैग दूंगा। ओके, तो पहले मैं बेस बना रहा हूँ। भैया अभी तो नेटल भी करनी पड़ेगी ना मुझे, ये खरगोश आ गया बीच में, इसको भगाओ यहाँ से। मैं देखो नेटल करूँगा तब जाके एक्स्ट्रा स्लीपिंग बैग होंगे और फिर उसके बाद में मैं एक एक बंदे को स्लीपिंग बैग दे पाऊँगा। तो चलो बेस बनाने की शुरुआत मैंने कर दी है, गोल्डन कोस्ट पे ही बना रहा हूँ बेस में। ओके, तो ज़्यादा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब आप लोग यहाँ पे इस सर्वर में आ मत जाना, ओके, क्योंकि हम लोग लेंगे नहीं, मैं पहले बता रहा हूँ आप सभी को, क्योंकि हम लोग पहले डिस्कॉर्ड पे पूरा बातचीत करते हैं, मैं खुद बातचीत करता हूँ लोगों से, और उसके बाद में जब मुझे ये यकीन हो जाता है कि हाँ ये बंदा खेलने लायक है, उसके बाद में उसको लेते हैं। आप लोग सोचो कि भाई सीधा चल चलते हैं मैक्समोर भाई के सर्वर में, वो हमें ले लेंगे टीम में, ना ऐसे नहीं लेंगे, क्योंकि ऐसे ही स्कैम होता है, बहुत बार हो चुका है। तो अब सिक्योरिटी काफ़ी ज़्यादा टाइट कर दी है हमने। चलो तो भैया अभी मैं अपना स्लीपिंग बैग तो सबसे पहले लगा ही देता हूँ, जो कि मुझे फ्री में मिल चुका है। तो आपके सामने Last day rules Survival का गेम प्ले आज आ गया है। ओके, लेकिन मैं एक बात कहना चाहता हूँ, दो दिन स्कैरी टीचर का गेम प्ले आया था, बाकी मैं और भी किसी भी गेम का मतलब गेम प्ले डालता हूँ तो आप लोग देखते नहीं हो गाइस, ये आपकी गलत बात है। आप लोग और गेम प्ले पर भी सपोर्ट कीजिए, क्योंकि Last day rules काफ़ी ज़्यादा अब ऐसा हो चुका है कि इसको खेलना बहुत मुश्किल हो गया है। ओके, तो इसलिए मैं ये कहना चाहता हूँ कि यार आने वाले टाइम में अगर ये और मुश्किल हो गया या फिर कुछ भी हुआ तो हम लोग इस गेम को मतलब हमेशा थोड़ी खेल सकते हैं, ज़िंदगी भर का साथ थोड़ी है भैया। आप लोगों ने तो यही सोच लिया शायद मन में, तो ऐसा मत करो यार, और गेम प्ले भी देखो, सपोर्ट करो, ठीक है, क्योंकि मैंने आपको सब कुछ बताया इस गेम के बारे में। और बाकी मतलब मैं आपके लिए ही गेम प्ले बनाता हूँ, ठीक है, हिंदी में बनाता हूँ, तो समझ जाओ आप लोग, जो हिंदी समझते हैं उनके लिए गेम प्ले बन रहा है, तो इसीलिए आपको और गेम प्ले पर भी सपोर्ट करना चाहिए, मैं यही कहूँगा आप लोगों को, क्योंकि Last day rules आप लोगों को पता ही है, लगातार ये मतलब होता जा रहा है, होता जा रहा है, मतलब एक तरह से एक खाई में जाता जा रहा है। अब हम कुछ नहीं कर सकते। तो आने वाले टाइम में अगर ऐसा हुआ कि भाई इसको मैं अगर बंद किया, वैसा भी कर नहीं रहा, लेकिन अगर जैसे कि मान लो कि मैंने इसको बंद कर दिया तो आप लोग तो और गेम प्ले देखोगे नहीं, तो इसलिए आदत डालो थोड़ी और गेम प्ले पर भी, मतलब मन लगाओ थोड़ा यार और गेम प्ले पर भी, ये बात कहना चाह रहा हूँ आपको, तो इसलिए देखा करो यार। मुझे पता है कि आप लोग Last day rules Survival के गेम प्ले तो देख लेते हैं, लेकिन और गेम प्ले जैसे आता है उसको पूरी तरह से बाइकआउट कर देते हैं, साइड में कर देते हैं, बिल्कुल भी उस पर क्लिक ही नहीं करते। तो यार मतलब देखा तो करो यार, हमने बनाया है आखिर, इतनी मेहनत की है उस गेम पर भी, तो कुछ सोच के बनाते हैं हम, ओके। तो इसलिए यही कहना चाहता हूँ अंत की बात कि हर गेम प्ले पर सपोर्ट हमें चाहिए। Last day rules Survival चल रहा है, मैं बना रहा हूँ गेम प्ले, ऐसी कोई बात नहीं है, बस ये है कि अब इसमें थोड़े से ग्लोबल सर्वर में भी, ये खेलने लायक सर्वर था गाइस, ये पे टू विन सर्वर नहीं था ग्लोबल रैंक, लेकिन अब इसमें भी मैच अप हैगा, ये सब कुछ आने लग गए हैं। पिछले सर्वर में मुझे बहुत मिले थे, अब इस सर्वर में अभी शुरुआत है, देखते हैं आगे क्या क्या होता है। तो मैंने फ़िलहाल अपना बेस कंप्लीट कर दिया है, कुछ मिशन करने में मुझसे मिस्टेक हो गई थी तो इसीलिए लोक वोक नहीं मिले हैं मुझे अभी तक, खैर लोग बाद में मिल जाएंगे। तो अभी मैं आगे की तैयारी करता हूँ गाइस, फिर उसके बाद मैं अपने एक एक करके टीममेट को बुलाना स्टार्ट करूँगा, फिर शुरू होगी हमारी एक नई जर्नी। और अगर रोबोट आ गए तो यार भैया क्या होगा फिर से, पता नहीं कुछ। तो वैसे मैं एक बात कहना चाहता हूँ, रोबोट से मैं डरता नहीं, लेकिन गाइस एक बात ये भी है कि इस आईडी पे मेरे पास में बिल्कुल भी टैलेंट नहीं है, मेरे पास में एक कार या बाइक तक भी नहीं है। तो आप लोग सोच लो कि यार सामने अगर हम लोग ड्रॉप पे जा रहे हैं, सामने रोबोट आएंगे एक या दो, तो हम लोग क्या कर लेंगे? स्टील आर्मर के साथ भी कुछ नहीं कर सकते, वो सीधा बजूका चलाएगा। तो इसीलिए मतलब फिर क्या कर सकते हैं, ये एक ही सर्वर खेलने लायक था, ये भी अब सही नहीं रहा। और जो रॉकी सर्वर है उसमें बहुत ज़्यादा हैकर आते हैं, तो इसलिए उसको मैं नहीं खेलता हूँ। चलो तो मुझे थोड़ी बहुत नेटल मिली है गाइस, और अभी मैं अपने घर को पूरी तरह से पैक कर देता हूँ पहले, फिर उसके बाद बाकी लूट करने के लिए हम लोग चलेंगे। तो यहाँ पे वाल लगा देता हूँ, ये लो वाल लगाई, पचास वुड का नुकसान, अब दोबारा में लगी है यार वाल। आ, तो यहाँ पे मैं एक स्लीपिंग बैग लगा के, मतलब बना के लगा देता हूँ, ताकि मैं अपने टीममेट को स्लीपिंग बैग दे पाऊँ।
चलो तो गाइस यहाँ पे लगा देता हूँ स्लीपिंग बैग। अब देखो मुझे कैबिनेट मिल गई है, मतलब मिशन भी हो गया अपना। तो अब इस कैबिनेट को तोड़ देते हैं और ये नई वाली लगा देते हैं। चलो तो ये सब कुछ रख देता हूँ मैं कैबिनेट के अंदर। तो गाइस थोड़े बहुत मिशन मैंने कंप्लीट किए, उसके बाद में मुझे फ्री वाला लॉक मिल चुका है। मैंने डोर पे लॉक लगा दिया है, डोर भी लगा दिया है। अपना एक टीममेट अपने साथ में आ भी चुका है, आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पे टोटल तीन स्लीपिंग बैग लग चुके हैं अब, लेकिन ये अभी तक सेट नहीं हो रहे यार। इधर की साइड में लगा देते हैं इनको। अब सही है, थोड़ी सी बेस में भी जगह हो जाएगी। अब मैं जाता हूँ गाइस ग्रीन कार्ड लेने के लिए। पहले थोड़ी सी फार्मिंग कर लेते हैं यार, लेकिन क्योंकि अभी तक मिशन बाकी है ना। इसमें बता रहा है कि अच्छा नहीं, इसमें तो वर्क बेंच का बता रहा है फिलहाल, लेकिन मैं अभी तक अपने बेस को अपग्रेड करूंगा क्योंकि इस टाइम पे रेड टाइम ऑन है, तो इसलिए स्टोन से तो कम से कम अपग्रेड कर दूं यार अपने बेस को। तो एक स्टोन और सामने दिखाई दे रहा है, तो लेते हैं इसको भी। बाकी कुछ भाई लोग बोल रहे थे कि मैक्स मोर 2.0 आ चुका है, तो ऐसा कुछ नहीं है गाइस। वो क्या है कि पहले काफ़ी ज़्यादा लेग होता था और मतलब बंदों पे डैमेज नहीं निकलता था, ये बात आप लोगों को भी मालूम है, इसलिए मैं कम फाइट करता था। अब दोनों बातें सही हो चुकी है, तो इसीलिए थोड़ी बहुत फाइट कर लेता हूँ, ज़्यादा तो नहीं करता मैं, क्योंकि मुझे पता है ज़्यादा फाइट करूँगा तो आईडी बैन हो जाएगी, मुझे पता है भाई। ये बात मैंने अधिकतर लोगों से सुनी है कि मतलब भाई मैंने फ़ाइट ली थी और उसके बाद में मेरे आईडी बैन हो गई, मतलब मैं लगातार फाइट ही लेता हूँ, बाकी कुछ ही नहीं करता। तो मैं वैसा बंदा नहीं बनना चाहता गाइस। मैं मतलब ऑलराउंडर हूँ, मैं मतलब हर काम करता हूँ Last day rules में, आप लोगों को पता ही है। तो अभी वैसे स्टोन कट कर लिया है मैंने, अब इसको ले जाके और बेस को अपग्रेड कर देते हैं। इधर एक और स्टोन है। बाकी आजकल बोट भी स्टोन काफ़ी ज़्यादा देते हैं यार गाइस, मतलब अगर आप आठ दस बोट किल कर दोगे ना तो बहुत ज़्यादा स्टोन आपको मिल जाएगा। और फार्मिंग अलग से, जैसे कि सल्फर, आयरन। पहले बोट हमें अलग लूट देते थे और अब अलग देने लग गए। जैसे कि पहले सिर्फ 200 सल्फर मिलती थी, अब एक एक हज़ार सल्फर भी हमें मिल जाती है कई बार। और स्टोन पहले कम देते थे शायद, वो मुझे अब याद नहीं है, लेकिन अब पाँच पाँच हज़ार स्टोन भी देते हैं। तो मेरे पास में वुड नहीं है अभी तक, यहाँ पे सीढ़ी लगाना बाकी है गाइस। ऊपर जाने में थोड़ी सी दिक्कत आएगी ना अपने बेस में, तो इसलिए मैंने अपने टीममेट को बोल दिया है कि जाओ फार्मिंग करो, तो वो भी फार्मिंग में लगा हुआ है। तो इधर की साइड में मुझे और स्टोन दिखाई दे गया है, ये भी कट कर लेता हूँ।
ओके गाइस, तो ये हो गया। अब शायद अपना बेस पूरा अपग्रेड हो जाएगा स्टोन से। एक बात आप लोग सोचते होंगे कि भाई आप गोल्डन कोस्ट पर ही हमेशा अपना बेस क्यों बनाते हैं, कोई और जगह ही पकड़ लो कभी-कभी तो। तो यहाँ पे बेस बनाने की एक मतलब वजह है, मैं बताऊँ। पहली बात तो टैंक पास में रहता है, जैसे कि कोई बंदा अगर टैंक किल करने आता है तो मतलब अगर मेरे टीममेट ऑन है तो हम तीन चार बंदे एक साथ जाए और अगर फायर करेंगे तो टैंक फोड़ने वाले किल होंगे, उनसे जो एआर मिलेगी वो अलग है और वो टैंक फोड़ देंगे तो उसकी लूट और अलग से हमें मिलेगी। ये मौका रहता है हमारे पास में, तो इसीलिए मैं यहाँ पे बेस बनाता हूँ। ये पहली बात है। दूसरी बात, एक फ़ायदा ये भी रहता है कि यहाँ पे रूम पास में ही रहता है तो हम लोग जाके रूम भी कर सकते हैं। बाकी जब से एयरपोर्ट बदला है ना, मैं एयरपोर्ट पे रूम करना अब बंद कर दिया, क्योंकि मैं बिना गन बिना आर्मर के रूम करता हूँ, आप लोगों को पता ही है। तो मैं हर जगह ऐसे ही रूम करता हूँ गाइस। अब बची बात एयरपोर्ट की, तो एयरपोर्ट में अब मॉन्स्टर रहते हैं, टैंक भी रहता है, तो ऐसे रूम करना पॉसिबल नहीं है, तो इसलिए मैंने एयरपोर्ट का रूम करना अब बंद कर दिया है। वैसे मैं कर सकता हूँ, लेकिन गन और आर्मर हो तब कर सकता हूँ। अब पहले तो क्या है कि मैं सीधा मतलब बिना लेवल टू के मास्क के रूम करके आ जाता था, airport, harbour, research centre, factory और बायो रिसर्च लैब। हाँ, मिलिट्री बेस में मुझे ज़रूर लेवल टू के मास्क की ज़रूरत पड़ती है, ये बात सच है। तो वहाँ पे भी मैं कमी से ही जाता था। तो अभी मैंने आर एन डी बेंच लगा दिए गाइस। और मैं एक बात बताऊँ, अभी मैं नाइफ की रेसिपी निकाल रहा हूँ। एक चीज़ मुझे अपने दोस्त ने और बताई, पता है क्या, कि आप कोई ऐसा बंदा पकड़ लो जिसके घंटे 200 घंटों से कम है, ठीक है ना, आईडी के, और उसके पास में बस रोबोट हो, तो आप लोग ग्लोबल में भी रोबोट बनवा सकते हो। तो फिर बराबर की टक्कर हो जाएगी, सामने वाले के पास में भी रोबोट और आपके पास में भी रोबोट। तो राज ने यह बात बताई और उसने कहा कि मैंने उसको बोला कि भाई चेचिस कैसे आएंगे इतने ज़्यादा, क्योंकि रूम में तो लूट मिलती नहीं है। तो उसने कहा कि आर एन डी बेंच में आपको चेचिस की रेसिपी भी ज़्यादा स्पेयर लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और चेचिस की रेसिपी मिल जाएगी, उसने ये बोला। तो भाई ये बात भी मुझे समझ में आ गई, इसीलिए आसान है यार, लेकिन बस कोई ऐसा बंदा मिले जो रोबोट बना दे और जिसका टाइम 200 घंटों से कम हो, वो मतलब ग्लोबल सर्वर में आ पाए, वैसा बंदा ढूंढ रहा हूँ अब मैं। फिर भैया रोबोट चलेंगे अपने भी। वैसे अगर मेरे पास में टिकट होते इस आईडी में तो मैं रोबोट ले लेता, लेकिन इसमें टिकट है ही नहीं यार गाइस बिल्कुल भी। ये है चक्कर, नहीं तो मैं खुद ही रोबोट बना लेता। मतलब इस आईडी को मैं काम में ही इस बात के लिए लेता कि भाई रोबोट बनाते हैं ग्लोबल सर्वर में, बस। तो यार दोस्तों मैं देख रहा हूँ कि मैंने इतना स्टोन कट किया, लेकिन फिर भी कैबिनेट में अभी तक 5000 स्टोन नहीं हुआ है। तो अभी तक हम लोग अपने बेस को अपग्रेड तो नहीं कर सकते। बाकी मेरा जो ये टीममेट आया है ना, ये बोल रहा है कि भाई बिना कॉल के मज़ा नहीं आता। तो मैं इसको खुद ही बोल रहा हूँ कि भाई हम कॉल पे रहेंगे, आने वाले टाइम में रहेंगे, अभी फ़िलहाल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अभी तो सर्वर की शुरुआत हुई है। तो इस टाइम मैं कुछ तुम्हें सिखाने नहीं वाला, बाद में बताऊंगा कि कैसे कैसे करके हमें तैयारी करनी है।
ओके तो गाइस अभी मैं थोड़ी देर और स्टोन की फार्मिंग किया क्योंकि पहले कम पड़ गई थी ना, मतलब फार्मिंग अपनी, तो स्टोन मैंने कम किया था पहले। अब एक मिनट, अब अपग्रेड हो सकता है अपना बेस स्टोन से, तो ये लो मैंने स्टोन से अपग्रेड कर दिया है अपने बेस को और मेरा मिशन भी हो गया, दोनों ही काम एक साथ हो गए। अब आज आज के दिन में मैं अपने बेस को आयरन से अपग्रेड करके जाऊंगा। अभी शाम के सात आठ बजे का टाइम है गाइस जब मैंने सर्वर शुरू किया है, तो रात के बारह एक बजे तक तो अपग्रेड हो जाएगा अपना बेस, क्योंकि अपना फर्नेस हमने स्टार्ट कर दिया है। बाकी मुझे कुछ और मिला है, ये शायद फर्नेस बनाने का ही सामान है, तो बाद में मैं फर्नेस एक और बना के लगा दूंगा। ये मतलब अपने मिशन का फर्नेस होगा। तो अभी अपना जो अगला मिशन है ना वो है शायद आयरन कट करने का है गाइस, तो मैं आयरन कट करके लेकर आता हूँ। ये रही आयरन, फिर उसके बाद बाकी आगे के मिशन भी हो जाएंगे। मुझे शॉटगन चाहिए बस, ठीक है, शॉटगन तक के मिशन मैं अभी करूँगा, फिर बाकी मिशन अगर जो रहेंगे वो बाद में कर लेंगे। एक शॉटगन तो कम से कम आनी चाहिए ना यार अभी शुरुआत में। अभी जैसे कि मान लो ग्रीन कार्ड ही लेने जाऊं और बंदा आ जाए वहाँ पे, तो शॉटगन से उड़ा तो सकता हूँ ना उसको। और बाकी अपने टीममेट भी शुरुआत में थोड़ा बहुत ऐसे लगता है सभी को कि यार एक भी गन नहीं है जो भी नया बंदा आता है, तो इसलिए एक दो शॉटगन पड़ी हुई दिखाई देगी ना तो सही लगेगा। तो दोस्तों तीन चार आयरन मैंने कट की और अब मैं बनाने जा रहा हूँ फर्नेस, ठीक है ना। तो अब ये लूट वापस रख देते हैं कैबिनेट में। एक फर्नेस उधर लग गया, एक इधर लगा देते हैं, इधर जगह है। वैसे दो दो आर एन डी बेंच की क्या ज़रूरत है, एक मेरे टीममेट की है और एक मेरी है। अभी तो फिलहाल मैं दोनों को ही तोड़ दूंगा गाइस, क्योंकि आर एन डी बेंच फिर उसके बाद अगर ज़रूरत पड़ेगी तो लास्ट में बना लेंगे। इसको बना भी सकते हैं, कुछ लोग बोलते हैं नहीं बना सकते हैं, लेकिन मैं बता रहा हूँ बना सकते हैं आर एन डी बेंच को। तो लो भैया फर्नेस बन गया अपना, उसको लगा भी दिया और अब मैं बना लेता हूँ शॉटगन की एमओ। पाँच एमओ बनेगी और हमें मिल गई पचास एमओ और साथ ही साथ एक शॉटगन। हो गया ये मिशन यहाँ तक कंप्लीट। और मेरे टीममेट ने स्पिरिट मॉन्स्टर भी किल कर लिया है और वो ऑफलाइन भी हो गया, थक गया बेचारा अभी। चलो आ, ये वाला बॉक्स तो फुल हो चुका है, उसने अपने मिशन कर भी लिए पहले ही कंप्लीट। यार मुझे लग रहा है कि मेरा बंदा क्या सिर्फ मिशन करने के लिए ही ऑन आया था क्या, पता नहीं यार गाइस। लेकिन मुझे अभी अगला काम ये करना है कि मुझे ग्रीन कार्ड लाना है। ओके तो हम लोग अपनी ही जगह पे जाएंगे गैराज पर। ओके ओके तो गाइस जो अपनी जगह रहती है सब कुछ पहले से प्लान रहता है, उसी जगह पे मैं आ चुका हूँ फ्यूल और ग्रीन कार्ड लेने के लिए। भैया देखो अगर यहाँ पे भी ग्रीन कार्ड नहीं मिलता ना, कभी-कभी ऐसा होता है कि यहाँ पे ग्रीन कार्ड नहीं मिलता है किसी किसी सर्वर में जो बहुत ही ज़्यादा एक्टिव रहता है सर्वर, तो फिर उसके बाद ग्रीन कार्ड की एक और जगह है, वहाँ पे ग्रीन कार्ड आपको सौ परसेंट मिल जाएगा। अपना जो बेस है ना जहाँ पे गोल्डन कोस्ट पे मैंने बनाया है, उसके पास में पीछे की साइड में एक मतलब एक जगह बनी हुई है, एक कैंप बना हुआ है, उस कैंप में जाना, वो मॉन्स्टर को किल करना, दो मॉन्स्टर रहते हैं और फिर उसके बाद वहाँ पे ग्रीन कार्ड मिल जाएगा। एक तो यार गाइस आधा टाइम तो है ना अपने टीममेट ख़राब कर देते हैं मैसेज कर करके यार, भाई कैसे आना है, अप्लाई कैसे करना है, लीजन आईडी दे दो, पता नहीं क्या क्या पूछते हैं यार गाइस। सर्वर नहीं मिल रहा, ये सारी समस्या आती है सभी लोगों को और वो मुझे ही बतानी पड़ती है। चलो ग्रीन कार्ड मिल गया गाइस, लेकिन यहाँ पे गैराज पे आए हुए मुझे लगभग दस मिनट हो चुकी है। दस मिनट से यहाँ पे बाहर खड़ा खड़ा ये सब कुछ बता रहा हूँ अपने अलग अलग टीममेट को कि भाई ये वाला सर्वर है, ऐसे ऐसे करके आना है। अब कुछ तो समझ रहे, कुछ नहीं समझ रहे, लेकिन समझाना तो पड़ेगा भाई। एक मिनट, यहाँ पे इसको डिस कर लेते हैं गाइस, थोड़ी सी नेटल मिल जाएगी ना हमें, अभी ज़रूरत है। चलो तो थोड़ी सी नेटल मिल चुकी है और यहाँ पे बैंडेज बना लेता हूँ मैं। नेटल इसलिए चाहिए थी क्योंकि मेरी हेल्थ देखो, अभी एक और ज़ॉम्बी आ जाएगा ना अगर, तो काम ख़त्म हो जाएगा भाई, काम ख़त्म पैसा हजम। चलो तो भाई अपनी हेल्थ अब जाके थोड़ी बहुत सही हुई है। तो गाइस ग्रीन कार्ड मिल गया, वायर भी मिल गए हैं दस, और यहाँ पे ज़ॉम्बी भी मिल गया है हमें। मैंने पूरे किल नहीं किए थे ना ज़ॉम्बी, इसीलिए ये लोग आ रहे हैं अभी तक भी। ये बोल रहे हैं कि हमारा सामान मत लूटो यार। चलो थोड़ा सा फ्यूल भी मिल चुका है यार, फ्यूल तो करना ही पड़ेगा देखो, क्योंकि मुझे और एक्स्ट्रा से फर्नेस लगाने हैं इसीलिए। चलो तो अब मैं जा रहा हूँ वापस अपने बेस पर, और अभी शुरुआत का टाइम है गाइस, तो मैं बता दूँ आप सभी को अभी अपना एक बेस है, लेकिन आने वाले टाइम में पाँच छः बेस हो जाएंगे इस पूरे मैप में, अगर मैं इस सर्वर को खेला तो। ओके, वो इसलिए कि हर एक रूम पे मैं बेस बनाता हूँ, और फिर उसके बाद में पूरे सर्वर में अपना ही आतंक चलेगा अगर रोबोट नहीं आए तो। अगर रोबोट आ गए ना तो फिर आतंक ख़त्म और भीगी बिल्ली बन के रहना पड़ेगा भैया फिर, क्योंकि जिस ड्रॉप पर भी हम लोग जाएंगे, जैसे पिछले सर्वर में हुआ था, उस जगह रोबोट आ जाते थे। वैसे गेम ने भी कोई कसर नहीं छोड़ी है गाइस, मैं बता दूं आप सभी को कि मतलब अंडर वाटर रोबोट अलग, ज़मीन पे चलने वाले रोबोट अलग, उड़ने वाले रोबोट अलग, तो हर तरह के रोबोट हो गए हैं। अब कोई आसमान में उड़ेगा, कोई पानी के अंदर से मिलिट्री बेस भी जाएगा। पहले वहाँ पे तो कोई नहीं जाता था ना, लूट मिल जाती थी, अब वहाँ पे भी पानी में से होकर रोबोट चला जाएगा, दिक्कत वाली बात नहीं है। और फिर उसके बाद अच्छी बात यह है कि ग्लोबल में जिसमें नए बंदे खेलते हैं उसमें भी रोबोट आ रहे हैं, बढ़िया बात यह है। तो इसके खिलाफ एक्शन लेना चाहिए गेम वालों को भाई, इसमें बैन होने चाहिए रोबोट और पेगासिस।
भाई नए प्लेयर यार रोबोट को देखेंगे अगर एक बार सोचो तो क्या कहेंगे वो, वो गेम डिलीट करेंगे दो मिनट में और चले जाएंगे। फिर मैं जो सिखा रहा हूँ उसका क्या, ये चक्कर पड़ जाएगा भैया। वैसे देखते हैं आने वाले टाइम में क्या होता है। ग्लोबल सर्वर मुझे लगता है कि सही हो जाएगा, इसमें मेचा और ये पेगासिस ये सब कुछ बैन हो जाएगा पहले के जैसे, ऐसा लग रहा है मुझे। वैसे आज मुझे एक बात याद आ रही है गाइस, मैं बता दूं आप सभी को, एक तो एस के की और एक एन के भाई की, ठीक है ना। एन के भाई को आप लोग जानते ही होंगे, पहले वीडियो बनाते थे यूट्यूब पर। तो उन दोनों की एक बात याद आ रही है, जैसे कि एस के तो बोलता था कि भाई जब कहीं पर भी लूट ना मिले तो मिलिट्री बेस जाओ, वहाँ पे लूट मिलेगी। और एन के भाई का भी यही मतलब कहना था कि भाई जब पूरे मैप में कहीं पर भी रूम में लूट ना मिले तो मिलिट्री बेस जाओ। लेकिन अब अगर वो दोनों ही खेलते तो वहाँ पे भी लूट नहीं मिलती, क्योंकि अंडर वाटर रोबोट आता है जाता है और लूट छोड़ता ही नहीं है। ग्लोबल सर्वर में भी ये हो गया भैया। अब अब दोस्तों एक बात मैं बता देता हूँ कि इस वीडियो में अगर आपको सर्वर दिखाई दे जाए हमारा जो हम खेल रहे हैं, तो आप लोग मतलब ऐसे मत आना, ठीक है ना। उससे क्या है कि मतलब दिक्कत आएगी आपको भी और हमें भी, क्योंकि भैया ऐसे हम लोग लेंगे नहीं, मैंने पहले ही बता दिया है, तो इसलिए परेशान मत होना, नेक्स्ट सर्वर में आपको ले लिया जाएगा। ओके, ये है बात। और एक बात ये भी है गाइस, पिछला सर्वर मैंने खेला था ना ग्लोबल, उसमें मैंने पूरा सर्वर फाइट में ही निकाल दिया, उसमें ना मैंने रूम किया ना कुछ किया, बस ग्रीन रूम एक दो बार किया था। तो इस सर्वर का मैं सोच रहा हूँ कि थोड़ा सा लूट पे ध्यान दूंगा, इसलिए फाइट थोड़ी सी कम करूंगा, क्योंकि पिछले सर्वर में सिर्फ फाइट ही रह गई थी, लूट हो ही नहीं पाई थी, इसलिए मुझे लगने लगा था कि हम लोग जीतेंगे नहीं। लेकिन इस सर्वर में फिर से लूट पे ध्यान दूंगा, पहले के जैसे खेलूंगा ताकि लूट हो जाए। अब देखो बंदा एक ही काम कर सकता है, या तो लूट ही कर सकता है या फिर घूम फिर के टाइम पास करके फाइट ही कर सकता है। तो इसीलिए अब इस बार फिर से पुराने अंदाज में आ गया हूँ और ज़्यादा ध्यान लूट पे दूंगा, फाइट भी करूँगा लिमिटेड, जब ज़रूरत पड़ेगी ना तब जाके मैं फाइट करूँगा गाइस। ऐसे नहीं कि पूरे मैप में घूमता रहा, बंदा मिले बंदा मिले, और उसमें बहुत ज़्यादा वक्त चला जाता है यार। एक तो मैसेज बहुत आते हैं गाइस यार, खेलने में इसीलिए दिक्कत आती है मुझे। मुझे एक भी मैसेज नहीं करे कोई और मतलब मैं बस ऐसे खेलता रहूँ ना तो बहुत भयंकर लूट हो जाए। लेकिन लगातार लोगों के जवाब देते देते मैं परेशान हो जाता हूँ, क्या करे यार, लेकिन जवाब भी देना बनता ही है। तो फाइनली मैं ग्रीन कार्ड और ये सब कुछ जो कुछ मुझे मिला था गैराज पे वो मैं ले आया हूँ अपने बेस में। और देख लो रास्ते में कोई बंदा भी नहीं मिला है सर्वर के शुरुआत में भी। अरे मैं दिमाग से आता हूँ यार गाइस, ये है ना बात।
चलो तो गाइस अपनी जर्नी ऐसे ही चलती रहेगी। तो बस आज के लिए इतना ही। अगर आज का ये वीडियो आप सभी को पसंद आया हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। अगर आपने अभी तक हमारा फेसबुक पेज फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाइए फॉलो कीजिए, लिंक आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ पे भी जाइए, हमारे पेज को फॉलो कीजिए और वीडियो देखिए। तो हम मिलेंगे एक और न्यू गेम प्ले में, तब तक के लिए बाय।